नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं विनीता ठाकुर स्वागत करती हूँ आपका एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल पर। आज दोस्तों हम जो करने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हिंदी ग्रामर के जो रैंडमली क्वेश्चन है ना वो उठा के लेके आई हूँ। हर टॉपिक्स में से मैंने एक दो दो क्वेश्चन लिए हैं और ये सारे क्वेश्चन जो है ना आज ग्यारह से बारह क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन ऐसे हैं कि इनकी बहुत ज़्यादा रिपीटेशन होती है। तो चाहे आप Forest guard की तैयारी कर रहे हो, कमीशन की तैयारी कर रहे हो या किसी टेस्ट के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उन सभी के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो भी टेस्ट देने के लिए जा रहे हो, आप तैयारी कर रहे हो, तो इन क्वेश्चन को ज़रूर कर लें, क्योंकि इन क्वेश्चन की बार बार रिपीटेशन हुई है। तो मैंने पिछली प्रतियोगी परीक्षाओं से ही ये उठाकर आपके लिए ये क्वेश्चन लाए हैं। ठीक है, मैं आंसर के साथ साथ थोड़ी थोड़ी इनकी व्याख्या भी आपको बताऊंगी ताकि ये क्वेश्चन फिर रिपीट हो आपके आने वाले टेस्ट के लिए, तो आप उनको अच्छे से कर सकें। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या है। उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का अर्थ क्या है। इसमें नाराज होना, सब कुछ जानना, चालाकी समझना या रहस्य की बात बात को दूर से पहचान लेना। ठीक है, क्या आंसर होगा जल्दी से अपने कमेंट बॉक्स में बताएं। और कल जो भी हमने टेस्ट सीरीज की थी ना, स्कोर जो है था वो एक दो लोगों ने ही अपना स्कोर मेंशन किया था। लाइव चैट बंद हो जाती तो आप कमेंट बॉक्स में आकर कर सकते हैं वहाँ पे स्कोर। ठीक है कि ट्वेंटी सेवन में से कितने आपके सही हुए थे, कितने नहीं हुए थे। ठीक है, मोहित सर का भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स था और भी दो तीन स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अपना नाम लिखा था। ठीक है, तो इसी तरह से आप लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर लिखा करो। ठीक है, लाइव चैट में नहीं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो। ठीक है, तो देखो क्या है इसका, इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों हमारा क्या आ जाएगा, डी, रहस्य की बात दूर से जानना। ठीक है, उड़ती चिड़िया पहचानना, इस मुहावरे का क्या अर्थ होता है कि रहस्य की बात दूर से जानना, कि आपको कोई सामने वाला कोई रहस्य बता रहा हो, नहीं बता रहा हो, लेकिन आप उसके बातों से ही उस रहस्य के बारे बारे में दूर से ही भांप लें। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, तथैव शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। तथैव शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। फर्स्ट क्या है ऑप्शन हमारा, तथ जमा एव, बी है हमारा तथे जमा एव, थर्ड है हमारा तथा जमा एव और तथा जमा एव। तो तीन इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन होगा जल्दी से लिखेंगे बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में कि क्या आंसर आ जाएगा हमारा सेकंड क्वेश्चन का। और हो सके तो साथ में आपने उसका संधि का नाम भी लिख लिख देना है। जो ऑप्शन टिक करोगे ना तो तुक्का नहीं लगाना है, आपने बताना है कि वो कौन सी संधि है। तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा डी। ठीक है, कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, डी आ जाएगा, तथा जमा एव। तो इसमें जो हमारा नियम है ना वो कौन सा चला, यहाँ पे सबसे पहले तो मैं आपको क्लियर कर देती हूँ कि ये है हमारी वृद्धि संधि। कौन सी संधि आ गई हमारी, ये वृद्धि संधि आ गई। और इसमें नियम कौन सा चला हमारा, आ जमा ए इज इक्वल टू क्या जाता है हमारा ए। ठीक है, तो कौन सी संधि आई हमारी? वृद्धि संधि आई। और इसका रूल जो है हमारा, नियम जो है वो है आ जमा ए इज इक्वल टू ए। क्लियर हो गया, इसीलिए हमारा क्या बना ये तथा जमा एव। नेक्स्ट है हमारा थर्ड, बा, बाजार से किस संज्ञा का बोध होता है? जो बाजार शब्द है ना, ये, ये किस संज्ञा को संबोधित करता है? भाववाचक को, समूहवाचक को, जातिवाचक को या फिर व्यक्तिवाचक को? क्या आंसर आ जाएगा? जल्दी से लिखेंगे। क्या आंसर आ जाएगा इसका हमारा? इसका आंसर आ जाएगा हमारा दोस्तों जातिवाचक। क्या आंसर आ जाएगा? जातिवाचक, क्योंकि बाजार जो है हमें स्पेसिफिक बाजार का नाम नहीं दिया गया है यहाँ पर। ठीक है, जैसे बाजारों के नाम भी अलग अलग से होते हैं, जैसे कचहरी बाजार, कोतवाली बाजार, अलग अलग से बाजार होते हैं, उसी तरह से ये एक जाति है बाजार की। ठीक है, हमें स्पेसिफिक नाम नहीं बताया गया है, इसीलिए ये हमारा यहाँ पे आएगा जातिवाचक। नंबर फोर देखेंगे, अजात शत्रु में कौन सा समास है? ध्यान से देखेंगे अब इसे, अजात शत्रु में कौन सा समास है? ठीक है, पता क्या है, जब हम समास करते हैं तो हमें उसका विग्रह करना आना चाहिए। अगर आपको समास का विग्रह करना आ रहा है ना, तो आपको उसका जो नाम है ना बताते हुए जरा भी दिक्कत नहीं आएगी। तो अजात शत्रु जो है उसका जो विग्रह होता है वो होता है जिसका कोई शत्रु उत्पन्न नहीं हुआ हो। ठीक है, समझ आई आपको समस्त पद का समस्त ये विग्रह, समास विग्रह क्या है? अजात शत्रु का जिसका कोई शत्रु उत्पन्न नहीं हुआ हो, किसे बोलते हैं हम ये? ठीक है, किसी एक व्यक्ति को बोलते हैं ना हम अजात शत्रु, युधिष्ठिर को। ठीक है, किसे बोलते हैं हम? युधिष्ठिर को बोलते हैं। तो हमारा जो ये समास आ जाएगा, क्या आ जाएगा दोस्तों कि आपने लिखा बहुव्रीहि समास। ठीक है, अब बहुव्रीहि समास की आपको डेफिनेशन भी पता होनी चाहिए। बहुव्रीहि समास में जो हमारी डेफिनेशन है वो उसमें क्या होता है दोस्तों कि उसके ना पहला पद प्रधान होता है ना दूसरा पद प्रधान होता है, कोई थर्ड पद ही प्रधान होता है। ठीक है, तो यहाँ पे किसकी बात की जा रही है? युधिष्ठिर की बात की जा रही है। कहते हैं कि उनके नरम व्यवहार के कारण उनका कोई भी शत्रु नहीं था, इसीलिए उनको अजात शत्रु की संज्ञा दी गई थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए नंबर फाइव देखेंगे, मुख्य क्रिया के अर्थ को स्पष्ट करने वाली क्रिया होती है। मुख्य क्रिया के अर्थ को, अब देखो जो मेन वर्ब होती है ना उसकी जो भी जो अर्थ स्पष्ट करती है क्रिया साथ में, वो कौन सी होती है हमें पता होना चाहिए। सहायक क्रिया है, प्रेरणार्थक क्रिया है, नाम बोधक या नाम धातु। जल्दी से लिखेंगे क्या क्या जाएगा आंसर हमारा इसका, सहायक क्रिया, हेल्पिंग वर्ब। ठीक है, नंबर सिक्स देखेंगे, लघुर्मी में कौन सी संधि है? ठीक है, लघुर्मी में कौन सी संधि है? अयादि स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि या फिर यण स्वर संधि। ठीक है, कौन सी संधि आएगी इसमें जल्दी से बताएंगे। और ये क्वेश्चन लघुर्मी हो गया, सिंधुर्मी हो गया, ये क्वेश्चन, ये जो है ना शब्द ये बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। ठीक है, नियम के तौर पर अगर आप कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो आप लिख कर ही प्रैक्टिस कर लो, इनकी रट्टों से ही पर ये कर लो। ये शब्द जो है बहुत इंपॉर्टेंट, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। ये लघुर्मी में कौन सी संधि है, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा हमारा दीर्घ संधि, ठीक है। अब दीर्घ संधि कैसे है, यहाँ पे दोस्तों हमारा जो इसका जो लघुर्मी है ना, इसका जो हमारा विच्छेद होता है वो होता है लघु, छोटी ऊ की मात्रा आ जाती है, फिर प्लस, फिर ऊर्मी, ठीक है, बड़ा ऊ और छोटी ई की मात्रा रेफ, ऊर्मी, लघुर्मी आ जाता है इधर हमारा। और जब ये लघुर्मी आया ना हमारा, तो इसका विच्छेद जो है इसमें नियम कौन सा लागू हुआ, उ जमा उ इज इक्वल टू बड़ा उ, ठीक है, बड़ा उ। तो इसमें ये क्या आ गया हमारा लघुर्मी, तो ये आ गई हमारी दीर्घ संधि। आगे देखेंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कवि का स्त्रीलिंग, कवि का स्त्रीलिंग क्या आ जाएगा, मतलब कवित्री, कवित्री, कवयित्री, कवयित्री, कौन सा आ जाएगा, ठीक है। तो आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, क्या सही आंसर है इसका हमारा, क्या आ जाएगा सही आंसर, जल्दी से लिखेंगे सी, कवित्री। क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगे देखेंगे, तरनी का पर्यायवाची शब्द क्या है, तरनी का पर्यायवाची शब्द जो है वो क्या जाएगा, सूर्य, नाम, युवती, नदी, क्या जाएगा हमारा यहाँ पर, नदी। क्लियर है। पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद है दोस्तों, जल्दी से लिखेंगे। पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं हमारे। बी ऑप्शन जो है वो सही आ जाएगा हमारा। तो कौन कौन से भेद होते हैं, उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, ठीक है, ये तीन भेद होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्भय शब्द में उपसर्ग क्या है, निर्भय शब्द में, ठीक है, तो ये हमारा निर्भय, इसमें देखेंगे उपसर्ग, उपसर्ग क्या होता है, जो शब्द के पहले लगकर शब्द का अर्थ बदल देता है उसे ही हम उपसर्ग कहते हैं। तो हम देखेंगे कि भय के आगे क्या लगा है, र का रेफ रूप लगा है, तो जब रेफ रूप लगता है तो उसको र हलंत करके लिखते हैं। तो क्या ऑप्शन आ जाएगा हमारा सही, निर। क्लियर है दोस्तों। आगे लिखेंगे, आगे देखेंगे, समय की दृष्टि से अनुकूल क्या कहते हैं इसे, समय की जल्दी से लिखेंगे ऑप्शन में, इसमें कमेंट बॉक्स में लिखेंगे समय की दृष्टि से अनुकूल, उसको हम क्या बोलते हैं, अनुकूल बोलते हैं, प्रतिकूल बोलते हैं, समयानुकूल बोलते हैं या समानुकूल बोलते हैं, क्या बोलते हैं। अपना स्कोर जाने से पहले ज़रूर लिखना है आपने कमेंट बॉक्स में, लाइव चैट में नहीं लिख पाओगे तो कमेंट बॉक्स में कि ग्यारह नंबर में से, ग्यारह में से कितने मार्क्स आपको आए, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपने ज़रूर रीड करने हैं किसी भी टेस्ट देने से पहले। समय की दृष्टि से अनुकूल क्या आ जाएगा हमारा, जल्दी से आंसर करेंगे, आ जाएगा हमारा समय अनुकूल। ठीक है दोस्तों, तो ये थी दोस्तों आज की हमारी वीडियो जिसमें मैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये 10 से 11 क्वेश्चन जो थे ये आ, बहुत मेहनत से पीछे जो प्रतियोगी परीक्षाएं हुई है ना उनसे छांट छांट के आपके लिए लेके आई हूँ, तो ये ज़रूर एक बार आपने रीड कर लेने हैं। ठीक है, तो बहुत जल्दी मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।